हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं DR.SUMAN GUPTA, स्त्री एवं प्रसूति रोग विशेषज्ञ और kingdom of health YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। आपने प्रश्न पूछा है कि Ectopic pregnancy को कैसे पहचानते हैं, उसके क्या सिम्टम होते हैं और Ectopic pregnancy कहाँ कहाँ पर हो सकती है और क्या इसका इलाज मेडिकल ट्रीटमेंट से हो सकता है या फिर हमेशा सर्जरी ही करानी पड़ती है। तो आइए एक एक करके इन सवालों का जवाब जानते हैं। अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम अपने चैनल पर हिंदी में बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन देते हैं, स्पेशली विमेन हेल्थ की समस्याओं के बारे में। अगर आप मेरे से कोई प्रश्न पूछना चाहते हैं तो आप यूट्यूब चैनल के कमेंट बॉक्स में डालकर अपनी हेल्थ से संबंधित समस्या के बारे में सवाल पूछ सकते हैं। और अगर आप पर्सनल गाइडेंस चाहते हैं तो हमारी जो ऑनलाइन वेबसाइट है उसके थ्रू बुकिंग कराकर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे अपनी समस्या का निवारण पा सकते हैं। आइए बात करते हैं कि Ectopic pregnancy क्या होती है। अगर आप प्रेग्नेंट होना चाहती हैं और आपका यूरिन pregnancy टेस्ट पॉजिटिव आया है तो यह ज़रूरी नहीं है कि आपकी pregnancy uterus में आई हो, यानी कि बच्चेदानी में आई हो। अगर बच्चेदानी में pregnancy आ जाती है तो वह नॉर्मल pregnancy मानी जाती है और बच्चेदानी के अंदर जो सही जगह होती है pregnancy होने की, उसके अलावा अगर किसी भी जगह पर pregnancy इम्प्लांट हो जाती है तो वह एबनॉर्मल pregnancy कहलाती है। जैसे कि अगर किसी का पहले ऑपरेशन से बच्चा हुआ है और उस टाँके पर अगली pregnancy आकर इम्प्लांट हो गई है तो वह स्कार Ectopic pregnancy कहलाती है। या फिर uterus के अंदर एबनॉर्मल जगह पर pregnancy इम्प्लांट हो गई है आकर, तो वह भी Ectopic pregnancy कहलाती है। या fallopian tube जो होती है उसके किसी भी हिस्से में अगर pregnancy इम्प्लांट हो जाती है तो वह Ectopic pregnancy कहलाती है। इसके अलावा Ectopic pregnancy ओवरी में और पेट के अंदर यानी कि पेरिटोनियल कैविटी पर भी जाकर इम्प्लांट हो सकती है। दोस्तों, जब pregnancy एक्टोपिक होती है यानी कि बच्चेदानी में सही जगह पर बच्चा नहीं पनप रहा है बल्कि किसी और जगह पर बच्चे का विकास हो रहा है, pregnancy का विकास हो रहा है, तो वह pregnancy बहुत दिनों तक आगे नहीं बढ़ पाती है और कुछ समय बाद वह रप्चर हो जाती है यानी कि फट जाती है। अधिकतर कॉमन जो जगह होती है वह fallopian tube होती है और fallopian tube में Ectopic pregnancy आने के बाद वह पीरियड आने की डेट पर या पंद्रह दिन ऊपर होकर या दो तीन महीने ऊपर होकर फट सकती है और तब बहुत ज़्यादा पेट में ब्लीडिंग हो जाती है और उस केस में इमरजेंसी ऑपरेशन की ज़रूरत पड़ती है। तो दोस्तों, एबनॉर्मल जगह पर pregnancy का इम्प्लांटेशन होने की वजह से उसका पूर्ण रूप से विकास नहीं हो पाता है और वह pregnancy रप्चर हो जाती है और पेट में बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होने की वजह से पेशेंट की हालत सीरियस हो जाती है। तो दोस्तों, जानते हैं कि Ectopic pregnancy की डायग्नोसिस रप्चर होने से पहले कैसे बनाई जाती है। सबसे पहले तो मरीज हमें आकर बताती हैं कि इस महीने समय पर जिस डेट पर महीना आना था उस समय उनका मेंस्ट्रुएशन नहीं हुआ है और उन्होंने यूरिन pregnancy टेस्ट कराया है तो वह पॉजिटिव आ रहा है। इसके बाद हम उनसे पूछते हैं कि आपके पेट में दर्द तो नहीं हो रहा है या आपको कोई स्पॉटिंग या ब्लीडिंग की शिकायत तो नहीं हो है। अगर Ectopic pregnancy होती है तो कई बार पेशेंट को ब्लीडिंग या स्पॉटिंग की शिकायत हो सकती है और नहीं भी हो सकती है और पेट में एक साइड में दर्द हो सकता है जहां पर कि Ectopic pregnancy की लोकेशन है। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि Ectopic pregnancy में ऐसे सिम्टम्स मिल ही जाएं। कई बार pregnancy ऐसे पार्ट में होती है जहां पर pregnancy का विकास हो रहा होता है और जल्दी सिम्टम्स नहीं आते हैं। अतः pregnancy Ectopic pregnancy है या फिर intrauterine pregnancy है, यह जानने के लिए जो सबसे कंफर्मेटरी टेस्ट होता है वह होता है अल्ट्रासाउंड। जब हम sonography के लिए पेशेंट को भेजते हैं तो sonography में अगर जेस्टेशनल सैक यानी कि जो pregnancy है वह बच्चेदानी के भीतर सही जगह पर दिखाई दे जाती है तो वह नॉर्मल pregnancy कहलाती है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि आपको पंद्रह दिन ऊपर हो गए हैं या दो महीने ऊपर हो गए हैं और आप सोचते हैं कि आपको सिक्स टू एट वीक्स की pregnancy होनी चाहिए, लेकिन जब आप sonography कराने जाते हैं तो आपको Ultrasonologist बताती हैं कि आपकी pregnancy कहीं पर भी दिखाई नहीं दे रही है। तो उस केस में Ectopic pregnancy और नॉर्मल pregnancy में डिफ्रेंशिएट करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तब हम पेशेंट का serum beta hcg कराने भेजते हैं और serum beta hcg 48 hours पर रिपीट करते हैं, जैसे कि पेशेंट की परिस्थिति होती है। अगर 48 आवर्स में पेशेंट का serum beta hcg डबल हो रहा है और एक हफ्ते बाद दोबारा से sonography कराने पर जेस्टेशनल सैक uterus में दिखाई देना शुरू हो गया है तो Ectopic pregnancy रूल आउट हो जाती है, क्योंकि अर्ली स्टेज में Ectopic pregnancy को अल्ट्रासाउंड से भी डायग्नोज करना मुश्किल होता है। तो अतः serum beta hcg से पेशेंट को मॉनिटर करना पड़ता है और साथ में पेशेंट को डॉक्टर के सुपरविजन में रहना पड़ता है कि अगर पेट में दर्द हो, बेहोशी आए या चक्कर आए या कोई अनईजीनेस महसूस हो, घबराहट हो तो तुरंत अस्पताल आ जाएं और डॉक्टर से चेकअप कराएं।
जब हम serum beta hcg कराते हैं तो हम देखते हैं कि अगर serum beta hcg 48 घंटे में एक तय सीमा से अधिक नहीं हो रहा है, उसकी बढ़त ठीक से नहीं हो रही है, तो हम सस्पिशन करते हैं कि कहीं Ectopic pregnancy तो नहीं है और सीरियल मॉनिटरिंग के द्वारा हम यह डायग्नोसिस बनाते हैं कि Ectopic pregnancy है कि नहीं है। तो अतः नॉर्मल pregnancy है या chemical pregnancy है या Ectopic pregnancy है, इसके लिए डॉक्टर की एक्सपर्टाइज की ज़रूरत होती है। साथ में sonography और serum beta hcg से पेशेंट की मॉनिटरिंग की जाती है। और यह हम कोशिश करते हैं कि पेशेंट को अगर Ectopic pregnancy है तो वह रप्चर होने से पहले, यानी कि ट्यूब में या ओवरी में जहाँ कहीं पर भी मौजूद है, तो वहाँ वह फटने से पहले, इंट्रापेरिटोनियल ब्लीडिंग होने से पहले डायग्नोसिस उसकी बन जाए, जिससे कि इस पेशेंट को सर्जरी की ज़रूरत ना पड़े, केवल मेडिकल मैनेजमेंट यानी कि मीथोट्रेक्सेट जो मेडिसिन आती है उससे हम पेशेंट का इलाज कर सकें। अतः अगर आपकी डायग्नोसिस नहीं बन पा रही है तो आप अपने डॉक्टर के सुपरविजन में रहिए, चिंता मत करिए और डॉक्टर जो आपको इन्वेस्टिगेशंस करने के लिए बोल रहे हैं उनको आप नियमित समय पर कराइए ताकि आपकी समय रहते Ectopic pregnancy की डायग्नोसिस बन जाए और उसका मेडिकल मैनेजमेंट हो जाए। अगर आपको pregnancy लगी है और आप घर पर हैं, यूरिन pregnancy टेस्ट आपका पॉजिटिव आ गया है, पेट में आपके दर्द हो रहा है या फिर आपको चक्कर आ रहे हैं या अचानक से आप बेहोश होकर गिर गए हैं, तो आपको तुरंत हॉस्पिटल जाना चाहिए कि हो सकता है कि Ectopic pregnancy रप्चर हो गई हो। अगर Ectopic pregnancy रप्चर नहीं हुई है, उसका साइज छोटा है और उसमें बच्चे की धड़कन नहीं आई है, तो मेडिकल मैनेजमेंट मीथोट्रेक्सेट नाम की दवाई से किया जाता है। और अगर Ectopic pregnancy रप्चर हो गई है तो उसे दूरबीन विधि के द्वारा या फिर ओपन लेप्रोटमी के द्वारा हम पेशेंट का ऑपरेशन करते हैं और पेट में जितना ब्लड भरा हुआ होता है उसको निकालते हैं। और जहाँ पर Ectopic pregnancy मौजूद होती है, जैसे कि अगर फैलोपियन ट्यूब में Ectopic pregnancy है, तो कई बार उस फैलोपियन ट्यूब को सर्जरी के द्वारा निकालना भी पड़ता है। अब पेशेंट पूछते हैं कि अगर Ectopic pregnancy की वजह से मेरी एक ट्यूब निकल गई है तो क्या मैं दोबारा प्रेग्नेंट हो सकती हूँ? महिलाओं के शरीर में दो फैलोपियन ट्यूब होती हैं और अगर एक बार आपको Ectopic pregnancy हुई है और डॉक्टर ने आपकी एक फैलोपियन ट्यूब निकाल दी है तो आप दूसरी फैलोपियन ट्यूब अगर आपकी वह स्वस्थ है तो आप प्रेग्नेंट हो सकती हैं और जब आपकी ऑपरेशन के बाद हालत सही हो जाए, आपका हीमोग्लोबिन ठीक हो जाए, आपकी हेल्थ ठीक हो जाए, तो आप pregnancy के लिए दोबारा से ट्राई कर सकती हैं। अक्सर मरीज पूछते हैं कि मेरे Ectopic pregnancy को दो महीने हो गए हैं, क्या मैं अब दोबारा से pregnancy के लिए ट्राई कर सकती हूँ? तो pregnancy के लिए ट्राई आप तभी कीजिए जब आपकी हेल्थ बेटर हो गई है। और अगर आप चाह रहे हैं कि आपको इस बार प्लान्ड pregnancy हो तो पहले डॉक्टर के पास जाकर अपना चेकअप करा लीजिए और यह चेक करा लीजिए कि आपकी दूसरी fallopian tube ठीक है और आप पूर्ण रूप से स्वस्थ हैं, आपका हीमोग्लोबिन ठीक हो गया है। और pregnancy प्लान करने के तीन महीने से पहले आप फोलिक एसिड की टैबलेट लेना भी शुरू कर दीजिए और अगर कोई कमी है तो उसका इलाज कर लीजिए, क्योंकि कई बार पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिजीज़ की वजह से या ट्यूबरक्लोसिस होने की वजह से या ट्यूब में खराबी होने की वजह से Ectopic pregnancy होती है। बहुत सारे लोग आजकल इन विट्रो फर्टिलाइजेशन कराते हैं या असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्निक का सहारा लेते हैं प्रेग्नेंट होने में, तो उनके भी Ectopic pregnancy होने के चांसेस होते हैं। अतः आप अपने डॉक्टर के सुपरविजन में रहिए और जिन पेशेंट्स को पहले Ectopic pregnancy हो चुकी है उनको दोबारा से Ectopic pregnancy के चांस हो सकते हैं। अतः आप पहले डॉक्टर के पास जाकर चेकअप कराइए, इलाज कराइए और उसके बाद सेकंड pregnancy के लिए ट्राई कीजिए। थैंक यू फ्रेंड्स। अगर आपका कोई सवाल है तो आप यूट्यूब चैनल के कमेंट्स बॉक्स में डालकर पूछ सकते हैं। Thank you very much for subscribing this channel doctor Suman Gupta kingdom of health.